हाय दोस्तों, dear Vimal में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं, हम कक्षा दसवीं का मैथ का अध्याय चार में प्रश्न चार दशमलव चार को हल करवा रहे हैं, जिसमें हम पहुंचे हैं बारह बारहवें सवाल पर। पिछले वीडियो में हमने ग्यारह सवाल तक हल करवा दिया। इस वीडियो में हम बारहवें सवाल से आगे को हल करवाएंगे। दोस्तों देखिए, क्वेश्चन हमारा, दो अंकों की संख्या के अंकों का गुणनफल अठारह है। जब संख्या में से सत्ताईस घटाया जाता है तो संख्या के अंकों के स्थान बदल जाते हैं, तो संख्या ज्ञात कीजिए। इसको हल करने से पहले आप एक बात समझिए। जैसे मान लीजिए कोई संख्या है अट्ठानवे, मान लेंगे कोई संख्या अट्ठानवे, इसमें देखिए जो आठ लिखा हुआ है, आठ क्या है, इकाई का अंक है, और नौ क्या है, ये दहाई का अंक है। इससे हम और किस तरह से लिख सकते हैं, लिख सकते हैं नौ गुणे दस और प्लस आठ, क्योंकि नौ में अगर हम दस से गुणा करें कितना आएगा, नब्बे प्लस आठ, नब्बे में हम आठ जोड़ें कितना आ जाएगा, ये अट्ठानवे। इतनी बात क्लियर ना। अब इसमें इस टाइप की मानना है हमें क्वेश्चन, इकाई अंक को हम कुछ भी मानेंगे, मान लेंगे हम यक्स है, दहाई अंक को क्या मान लेंगे, वाई मान लेंगे, इसे सॉल्व किया जाएगा तो हमारी संख्या क्या होगी, दो अंकों की संख्या हमारी क्या हो जाएगी, टेन एक्स प्लस वाई, ये बनेगी संख्या ना। ऐसे ही सॉल्व करना है आपको। तो चलिए क्वेश्चन को हल करते हैं। सवाल देखिए, सवाल को हल, हल करने से पहले सबसे पहले आप मान लेंगे, माना आप द-, दहाई के अंक को यक्स मानिए, दहाई के अंक माना दहाई का अंक क्या होगा, यक्स मान लेंगे, और इकाई के अंक को वाई मान लेंगे। तो यहाँ पे लिख दीजिए इकाई का अंक वाई ना। इतनी बात क्लियर, हमने एक को यक्स मान लिया, एक को वाई। अब देखिए दिया गया एक चीज, तो अगर यक्स वाई अगर दहाई का अंक इकाई का अंक दिया रहेगा तो उससे पहले समझिए दो अंकों की संख्या क्या बनेगी, दो अंकों की संख्या, क्योंकि हमें इसमें दो अंकों की संख्या की बात की जा रही है, तो दो अंकों की संख्या हमारी बनेगी टेन एक्स प्लस वाई, क्योंकि वाई देखो इकाई का अंक है, उसमें दहाई का जैसे हमने यहाँ पर किया इकाई का अंक जो था, और यहाँ पे दहाई के अंक में हमने दस से गुणा किया, दहाई का हमें यक्स था अंक हमने माना था, उसमें दस से हम गुणा करेंगे। इतनी बात क्लियर। और एक बात देखिए, इसमें एक बात कही गई, अंकों के स्थान बदल जाते हैं, अगर अंकों के स्थान बदल जाएंगे तो संख्या कैसे प्राप्त होगी। यहाँ पर लिखिए अंकों के स्थान बदलने पर प्राप्त नई संख्या हमारी कौन सी बनेगी, प्राप्त नई संख्या, क्योंकि हम हमें देखिए हम इसमें केवल इकाई का अंक दहाई के अंक को बदलेंगे ना, तो यस की जगह वाई आ जाएगा और वाई की जगह यक्स आ जाएगा, तो क्या हो जाएगी संख्या टेन वाई प्लस एक्स। इतनी बात क्लियर ना। अब देखिए क्वेश्चन के अनुसार यहाँ लिखेंगे प्रश्न अनुसार, प्रश्न अनुसार सॉल्व कीजिए। यहाँ है दो अंकों की संख्या के अंकों का गुणनफल 18 है, क्यों? क्योंकि अंकों का गुणनफल 18 दिया गया, मतलब अंक हमारा दहाई का अंक था एक्स और इकाई का अंक था वाई, तो अंकों एक्स और वाई का गुणनफल कितना दिया गया, ये 18 दिया गया है। इतनी बात क्लियर ना। इसे आप समीकरण नंबर एक मान लीजिए, अभी आगे हल करने में ये सहायता करेगा। देखिए अब आपको दिया गया है दो अंकों की संख्या के अंकों का गुणनफल 18 है, जब संख्या में से 27 घटाया जाता है। दो अंकों की संख्या कौन सी हमारी, ये वाला तो केवल इकाई और दहाई का अंक था, संख्या थी हमारा ये वाला टेन एक्स प्लस वाई। इस संख्या में से जब 27 घटाया जाता है, मतलब माइनस कर देंगे हम 27, तो हमारी संख्या क्या हो जाती है, संख्या के अंकों के स्थान बदल जाते हैं। तो अंकों के स्थान बदल जाते हैं तो संख्या कौन सी बन जाती है, ये टेन वाई प्लस एक्स। इतना बात समझ में आया ना आपको। हमें कहा गया था यदि संख्या संख्या में से जब सत्ताईस घटाया जाता है तो हमारी दो अंकों की संख्या ये थी टेन एक्स प्लस वाई, उसमें से हमें सत्ताईस घटाया जा, घटाया जाता है तो संख्या हमारी कौन सी बन जाती है, अंकों के स्थान बदल जाते हैं, तो ये बन गया ना। अब देखिए दोनों को बराबर के इस तरफ ला लीजिए, दोनों का चिन्ह उल्टा हो जाएगा, तो करिए टेन एक्स प्लस वाई, यहाँ पर माइनस सत्ताईस था, ये टेन वाई इस तरफ आएगा तो माइनस में हो जाएगा, और ये भी एक्स प्लस में इस तरफ आएगा तो माइनस एक्स हो जाएगा, बराबर की दूसरी तरफ क्या बचा जीरो। इतनी बात क्लियर ना। अब देखिए एक्स यहाँ पर दस बार है, दस एक्स है, एक एक्स यहाँ पर है, एक प्लस है एक माइनस, तो क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा। टेन में से वन माइनस करेंगे कितना आ जाएगा नाइन एक्स। और वैसे इसमें भी देखिए एक वाई वाला एक माइनस में है एक प्लस है, तो प्लस माइनस क्या हो जाता है माइनस नाइन वाई, ये भी आ जाएगा, माइनस ट्वेंटी सेवन ऐसे लिखा रहने दीजिए, बराबर कितना बचा जीरो। देखिए सभी में नाइन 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 सब में कॉमन है, तो आप क्या करेंगे सभी पदों में ऐसे लिखिए नौ से भाग कर दीजिए, सभी पदों में नौ से भाग करने पर ना भाग करेंगे या कॉमन करेंगे, बात वही होगा, कॉमन करेंगे तो नौ बाहर आ जाएगा, गुणा में रहे दूसरी तरफ जाएगा तो जीरो है तो वो भी जीरो हो जाएगा। सीधा हम भाग कर दे रहे हैं तो बचेगा क्या क्या, इधर बचेगा एक्स, इसमें भी नौ से भाग करेंगे नौ से नौ कैंसिल हो जाएगा, कितना बचेगा माइनस वाई। सत्ताईस में हम नौ से भाग करेंगे कितनी बार जाएगा तीन बार में, तो हम लिखेंगे माइनस तीन बराबर क्या आ गया जीरो के। अब देखिए दोस्तों, हमें इसमें से पक्षांतर करके केवल x का मान चाहिए, हम x का मान निकाल ले रहे हैं। देखिए x का मान निकालेंगे, y और थ्री दोनों माइनस में दूसरी तरफ चला जाएगा तो क्या आ जाएगा, y प्लस थ्री, क्योंकि दोनों प्लस हो जाएगा ना। इतनी बात समझ आई, इसे हम समीकरण नंबर दो मान लेंगे। अब देखिए हमें x का मान इतना मिला चु-, मिल चुका है ना, इसे हम समीकरण एक में रख देंगे। तो यहाँ पर लिखिए समीकरण नंबर एक से, समीकरण एक से ना, समीकरण एक से x का मान समीकरण, समीकरण दो से x का मान समीकरण एक में रखने पर, चाहे ऐसा लिखिए या डायरेक्ट समीकरण नंबर एक से, क्योंकि हम समीकरण एक में सॉल्व करेंगे। x का मान हमें, हमें मिला y प्लस थ्री, तो यहाँ लिख दीजिए y प्लस थ्री इंटू में था y ना, क्योंकि x की जगह पर हमने केवल इतना रखा और गुणा में y था, गुणे में y वैसे लिखा रहने दीजिए, बराबर कितना है अठारह के। इतनी बात समझ में आई ना। अब क्या करेंगे, y का अंदर गुणा कर दीजिए। चलिए हम आगे कर रहे हैं। अब y का गुणा y में करेंगे कितना आ जाएगा, ये y स्क्वायर आ जाएगा, फिर प्लस लगा हुआ है, प्लस y का गुणा तीन में करेंगे क्या आ जाएगा, ये तीन वाई बराबर क्या बचा अठारह, अठारह को इस तरफ ला लीजिए, प्लस में इस तरफ आ जाएगा तो माइनस में आ जाएगा, वाई स्क्वायर प्लस तीन वाई इस तरफ आया माइनस अठारह बराबर जीरो। अब गुणनखंड करना तो आपको अच्छे से आता है, गुणा करने पर अठारह आना चाहिए, घटाएंगे तो तीन आना चाहिए, तो सिंपल सी बात है, छः में से तीन घटाएंगे तीन आएगा, और छः का गुणा तीन बार करेंगे कितना आ जाएगा, ये अठारह आ जाएगा। तो कर दीजिए वाई स्क्वायर प्लस छः में से तीन माइनस कर देंगे, छः में से तीन माइनस करेंगे तभी तो तीन आ जाएगा इधर, फिर वाई माइनस अठारह बराबर कितना आ जाएगा ये जीरो के, वाई का अंदर गुणा कर दीजिए, वाई स्क्वायर प्लस वाई का गुणा छः में करेंगे तो छः वाई, फिर माइनस लगा तो माइनस लगा दीजिए, वाई गुणा तीन में करेंगे तो तीन वाई माइनस अठारह बराबर क्या आ गया जीरो के। अब दोनों पक्षों में देखिए इसे कर लेंगे एक साथ, इन दोनों को एक साथ ले लेंगे, इसमें वाई वाई कॉमन है, वाई कॉमन कर लीजिए, यहाँ पर बचा वाई अकेले, वाई स्क्वायर था, एक वाई बाहर आया तो अंदर एक ही वाई बचेगा, फिर प्लस है प्लस लगा दीजिए, यहाँ से वाई चला है तो केवल छः अकेले बचा, फिर इसमें देखिए माइनस है तो माइनस रहेगा, माइनस कॉमन करें, देखिए तीन से अठारह भी कटेगा ना, तीन के पहाड़े में आते हैं अठारह, तो माइनस तीन हम कॉमन कर ले रहे हैं, माइनस तीन कॉमन करेंगे अंदर का चिन्ह भी सबका बदल जाएगा, ये इधर बचा वाई अकेले, वाई हम लिखेंगे, माइनस कॉमन किया था हमने तो इधर प्लस आ जाएगा, तो अट्ठारह में तीन से भाग करेंगे कितना आ जाएगा छः, बराबर कितने के बचा जीरो के। अब क्या करेंगे, दोनों ब्रैकेट सेम आ रहा है, ये ब्रैकेट आपका सेम आना चाहिए, अगर सेम नहीं है तो आपने गुणनखंड गलत किया है, ध्यान से चेक कर लीजिएगा। हमारे देखिए सेम आ रहा है ना, y plus six y plus six, तो इसे एक साथ लिख लीजिए ऐसे और जो जो हमने कॉमन किया था उससे एक ब्रैकेट में लिख लेंगे। पहले y कॉमन किया था, दूसरी बार माइनस थ्री बराबर क्या आ गया, जीरो। इतना समझ आया। अब हमें y का मान चाहिए तो जो जो ब्रैकेट में है दोनों को जीरो के बराबर कर दीजिए, ये बराबर जीरो और y माइनस थ्री ये बराबर जीरो ना। तो इसमें से y का मान निकालेंगे, सिक्स इस तरफ प्लस में दूसरी तरफ जाएगा तो माइनस सिक्स होगा, और y का मान देखिए यहाँ पर माइनस थ्री है, दूसरी तरफ जाएगा तो प्लस थ्री हो जाएगा। तो दो, दोस्तों देखिए हमने हर वीडियो में हर सवाल में बताया, अगर जो भी मान ऋणात्मक होगा हम ऋणात्मक वाले को नहीं लिखेंगे, केवल धनात्मक वाले को लिखेंगे। तो यहाँ पर क्या लिखा जाएगा, क्योंकि y का मान ऋणात्मक, ये आपको हर सवाल में ये लिखना जरूरी है, ऋणात्मक संभव नहीं है, इसलिए इसलिए y का मान कितना लिया जाएगा, प्लस थ्री वाला, y बराबर हो गया तीन। अब हमें देखिए एक चीज़ मिला, एक पहली संख्या, मतलब केवल y किसे हमने माना था, इकाई का अंक हमें मिला, अभी दहाई का अंक नहीं मिला, दहाई का हमने x माना था तो x का मान निकालना पड़ेगा हमें। तो y का मान लिख दिया समीकरण दो में रखने पर, तो यहाँ लिखिए y बराबर तीन समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर, तो समीकरण दो में रख दीजिए। ये है समीकरण दो, लिखा हुआ है x बराबर y प्लस थ्री, y का मान हमें कितना मिला, ये थ्री, थ्री प्लस थ्री, तो y का मान हमें कितना मिल, मिल जाएगा, x का मान, x का सॉरी x का मान कितना आ जाएगा, थ्री में थ्री ऐड करेंगे आ जाएगा सिक्स। देखिए हमें x का मान मिला सिक्स और y का मान सिक्स। अभी देखिए हमें हमारी दहाई का अंक हमने x माना था तो x का मान हमें छः मिल गया, इकाई के अंक को हमने y मिला था तो y का मान हमें तीन मिल गया। तो हमें पूछा गया संख्या ज्ञात कीजिए, दो अंकों की संख्या क्या थी, संख्या में यहाँ पर x और y का मान रख दीजिए। तो देखिए लिखा जाएगा अतः दो अंकों की संख्या बराबर, दो अंकों की संख्या, दो अंकों की संख्या को हमने क्या माना था, ten x plus y, ten x plus y, x का मान हमें कितना मिला सिक्स, तो लिख दीजिए टेन इंटू सिक्स हो गया, प्लस वाई का मान हमें कितना मिला ये थ्री, थ्री लिख दीजिए। दस गुणा छः में करें कितना आ जाएगा साठ प्लस तीन, साठ में तीन जोड़ेंगे कितना आ जाएगा तिरसठ। तो ये हो गया हमारे संख्या ना। दोस्तों सवाल इजी थे एकदम, बट आपको समझेंगे अगर ध्यान से, अगर आपको ना समझ आए वीडियो को पहले पीछे कर लीजिएगा तो आप ध्यान से देखिएगा। इसमें हमने कुछ भी नहीं किया, केवल आपको बस ये इतना समझना है अंक किसे मानेंगे, दहाई का अंक और इकाई का अंक, संख्या बन जाएगी। तो उसके बाद है संख्या को पलटने पर, संख्या के अंक अगर पलट दिए जाएंगे, जहाँ भी एक्स था वहाँ वाई आ जाएगा, वाई की जगह एक्स आ जाएगा। तो अंकों का गुणनफल हमें दिया गया था अठारह, इसकी सहायता से हमने सॉल्व कर लिया, तो हमारा संख्या आ गई तिरसठ ना। चलिए इसके बाद हम अगले सवाल को हल करते हैं, तेरहवीं सवाल को।
दोस्तों तेरहवीं सवाल है हमारी, एक वस्तु को उनतालीस रुपए में बेचने पर व्यापारी को उतने ही प्रतिशत का लाभ होता है जितना उसका क्रय मूल्य था। वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। क्रय मूल्य का मतलब क्या? जिस मूल्य पर कोई वस्तु भी खरीदी जाती है, और विक्रय का मूल्य का मतलब होता है जिस मूल्य पर कोई वस्तु बेची जाती है। ये होता है क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य ना। तो कहा गया है उनतालीस रुपए में बेचने पर, मतलब विक्रय मूल्य हमारा कितना हुआ? उनतालीस। पहले आप इतना लिख लीजिए, दिया है, क्या चीज दिया गया है? विक्रय मूल्य ना, क्योंकि जिस दाम पर, जिस मूल्य पर वस्तु बेची जाती है उसे विक्रय मूल्य कहते हैं। तो विक्रय मूल्य हमारा कितना दिया गया है? उनतालीस रुपए। पहले हम आप इतना लिख लेंगे। उसके बाद हमें कहा गया है उतने ही प्रतिशत का लाभ होता है, मतलब जितने परसेंट का लाभ होता है उतना उसका क्रय मूल्य था। तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो हम क्या करेंगे, माना क्रय मूल्य हमारा कितना था, हम मान लेंगे क्रय मूल्य बराबर यक्स था। तो जितना क्रय मूल्य था उतना ही लाभ था ना, उतने प्रतिशत का लाभ था। तो हमारा लाभ परसेंट क्या हो जाएगा, लाभ परसेंट हमारा हो जाएगा यक्स, जितना था यक्स, यक्स परसेंट हो जाएगा। इतनी बात समझ आई ना क्वेश्चन में, क्योंकि हमें दिया गया है उतने प्रतिशत का लाभ होता है जितना उसका क्रय मूल्य था। तो अब हम आगे क्या करेंगे, हमारा एक फार्मूला होता है, आपको फार्मूला पहले लिख लीजिए, देखिए ध्यान से। विक्रय मूल्य बराबर, विक्रय मूल्य बराबर, विक्रय मूल्य बराबर क्या होता है, क्रय मूल्य गुणे, क्रय मूल्य गुणे सौ प्लस लाभ प्रतिशत और पूरे का बटा कितना होता है सौ। ये हमारा हमारा फार्मूला होता है, जब परसेंट पढ़ेंगे उसमें फार्मूले बहुत बहुत ज़्यादा यूज होते हैं। तो विक्रय मूल्य जो होता है, विक्रय मूल्य बराबर होता है क्रय मूल्य गुणे सौ प्लस लाभ परसेंट पूरे बटा सौ। तो अब देखिए हमें विक्रय मूल्य पता है उनतालीस रुपये, क्रय मूल्य पता है यक्स हमने माना हुआ है, और लाभ परसेंट, लाभ परसेंट कितना हमारा यक्स परसेंट, तो सबकी जगह रख दीजिए। तो विक्रय मूल्य हो गया हमारा उनतालीस बराबर क्रय मूल्य कितना है यक्स है, तो यक्स लिख दीजिए, आगे कर दीजिए इसे गुणे सौ प्लस लाभ प्रतिशत, लाभ प्रतिशत कितना हमारा यक्स परसेंट है, मतलब यक्स है ना, पूरे बटा कितना है सौ, तो यहाँ पर सौ लिख दीजिए ना। इतनी बात समझ आई। अब देखिए सबका अंदर गुणा कर दीजिए, उनतालीस है, उनतालीस को ऐसे रहने दीजिए, बराबर यक्स का गुणा सौ में करेंगे क्या आ जाएगा सौ यक्स, ऐसे प्लस है प्लस लगा दीजिए, यक्स का गुणा यक्स में करें तब कितना आ जाएगा ये यक्स स्क्वायर। इतनी बात क्लियर।
और पूरे का बट्टा कितना लिखा हुआ है, सौ लिखा हुआ है, इतना आप लिख दीजिए। अब देखिए सौ यहाँ पर भाग में है, दूसरी तरफ जाएगा तो गुणा में हो जाएगा। तो देखिए सौ का गुणा उनतालीस में क्या आ जाएगा, उनतालीस सौ बराबर क्या आ गया, सौ यक्स प्लस यक्स स्क्वायर। इतना समझ आया। उनतालीस सौ का इस तरफ ला लेंगे हम। तो देखिए सबसे पहले हम इस वाले को लिख दे रहे हैं, यक्स स्क्वायर प्लस सौ यक्स प्लस में तो इस तरफ जाएगा तो माइनस उनतालीस सौ बराबर कितने के बचा, जीरो के। अब देखिए गुणनखंड के रूप में ही बन गया। अब हमें गुणनखंड करके यक्स का मान निकाल लेना है। गुणा करने पर उनतालीस सौ आना चाहिए और घटाएंगे तो सौ आना चाहिए। तो हमारी संख्या कौन कौन सी देखिए, एक्स स्क्वायर संख्या होगा होगी हमारी एक सौ तीस माइनस तीस, क्योंकि एक सौ तीस और तीस का गुणा करेंगे तो आएगा उनतालीस सौ और एक सौ तीस में से तीस घटाएंगे तब कितना आ जाएगा, सौ। उसके बाद यक्स माइनस उनतालीस सौ बराबर कितना आ गया, जीरो के। गुणनखंड आपको अगर ना आता हो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे गई है, आप वहां पर जाकर गुणनखंड को सीख सकते हैं। तो देखिए अब यस का अंदर गुणा कर दीजिए, एक्स स्क्वायर प्लस यस का गुणा एक सौ तीस में करेंगे तब कितना आ जाएगा ये एक सौ तीस यक्स, फिर माइनस है तो माइनस लगा दीजिए, यस का गुणा तीस में कर देंगे कितना आ जाएगा, तीस यक्स। उसके बाद अब ऐसे ही आगे भी कर दीजिए, माइनस उनतालीस सौ बराबर कितने बचा, जीरो के। फिर से अब हम दो दो को साथ ले लेंगे, इतने को और साथ में इतने को, दोनों में कॉमन करना है। कॉमन का मतलब जो चीज़ दोनों में होगा, यहाँ एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर केवल एक्स है, मतलब एक्स दोनों में है, एक्स कॉमन कर लीजिए। यहाँ एक्स स्क्वायर था, एक एक्स बाहर आया, कितने एक्स बचा अंदर, केवल एक एक्स प्लस एक सौ तीस एक्स था, एक एक्स बाहर आ गया, कितना बचा इधर, एक सौ तीस। इतना समझ आया आपको। फिर माइनस लगा हुआ है तो माइनस लगा दीजिए। अब देखिए यहाँ पर तीस, तीस से पूरा पूरा कटेगा, एक सौ तीस जाएगा ना, क्योंकि अगर हम माइनस कॉमन करें तो अंदर का भी चिन्ह बदल जाएगा। तो माइनस तीस हम इसमें कॉमन करेंगे, इसे माइनस तीन बाहर चला है, अंदर कितना बचा, केवल सिंगल एक्स बचा। फिर उसके बाद माइनस कॉमन किया हमने तो ये वाला माइनस हो जाएगा प्लस, तो तीस कॉमन किया तो उनतालीस सौ में तीस से भाग होगा, बचेगा एक सौ तीस। इतना समझ आया आपको। बराबर कितने के है, जीरो के। अब देखिए दोनों ब्रैकेट हमारा सेम आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, एक बार लिख देंगे, हम यहाँ आगे कर दे रहे हैं। देखिए एक सौ एक्स प्लस एक सौ तीस एक ब्रैकेट में लिख देंगे, उसके बाद जो जो हमने कॉमन किया था उसे दूसरे ब्रैकेट में, पहले एक्स कॉमन किया था एक्स लिख देंगे, फिर माइनस तीस कॉमन किया तो माइनस तीस लिख देंगे। इतना समझ आया आपको। बराबर कितने के है, जीरो के। अब हमें एक्स का मान निकालना है तो एक्स प्लस तेरह इसे बराबर जीरो के कर देंगे, इसे भी एक्स माइनस तीस इसे भी बराबर जीरो कर देंगे। तो एक्स का मान निकालेंगे, तेरह प्लस में है, दूसरी तरफ जाएगा तो माइनस तेरह हो जाएगा। फिर से यहाँ पर एक्स का मान निकालेंगे, माइनस तीस है, दूसरी तरफ जाएगा तो प्लस तीस ना। इतना समझ आया। फिर देखिए एक ऋणात्मक आ गया, एक धनात्मक आ गया। हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखिए चूंकि यक्स का मान, यक्स का मान क्या ऋणात्मक संभव नहीं है, आपको ये जरूरी है लिखना, संभव नहीं है, इसलिए यक्स का कौन सा मान लिया जाए, इसलिए यक्स बराबर तीस। हमने यक्स किसे माना था, क्रय मूल्य को, हमें क्रय मूल्य पूछा भी गया था, अतः क्या हो गया, वस्तु का क्रय मूल्य कितना हो गया, वस्तु का क्रय मूल्य बराबर हमने यक्स माना तो यक्स का मान हमें मिला तीस, हो गया तीस रुपए। हो गई हमारे सवाल। दोस्तों चलिए आपको ये समझ आया होगा बिल्कुल अच्छे से, हम आशा करते हैं आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसी तरह से अगली सवाल है, चलिए हम आगे के सवाल को हल करते हैं। अब दोस्तों हमारे चौदहवें सवाल है बिल्कुल तेरहवें सवाल की तरह बिल्कुल सेम है, कुछ भी बदला नहीं, केवल यहाँ पर पिछले सवाल में उनतालीस था, यहाँ पर छियानवे आया है, बाकी सब कुछ सेम है, वही फॉर्मूला सेम लगेगा। तो चलिए हम जल्दी से इसे भी हल कर लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, माना हमें पूछा गया क्रय मूल्य, पिछले सवाल में भी क्रय मूल्य पूछा गया था, तो हम क्रय मूल्य क्रय मूल्य को हम मान लेंगे यक्स, और बोला गया जितना ही उसका क्रय मूल्य था उतने प्रतिशत का लाभ होता है, तो लाभ हमारा कितना हो जाएगा, लाभ प्रतिशत बराबर हमारा कितना हो जाएगा ये यक्स परसेंट। और हमें क्या दिया गया था, बेचने पर, मतलब छियानवे रुपये में बेचने पर, तो हमें वस्तु का क्या है ये विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य ये चीज़ हमें क्या ये दिया हुआ है छियानवे रुपये ना, विक्रय मूल्य छियानवे रुपये दिया गया था, हमने क्रय मूल्य को यक्स मान लिया क्योंकि क्वेश्चन बोला गया जितना ही उसका क्रय मूल्य था उतने प्रतिशत का लाभ होता है, तो इसलिए यक्स परसेंट हो गया ये भी। तो हमने जो फॉर्मूला पिछले साल में यूज किया था फिर हम वही यूज करेंगे। तो क्या था, विक्रय मूल्य बराबर, विक्रय मूल्य बराबर था क्रय मूल्य, क्रय मूल्य गुणे यहाँ पर क्या था सौ प्लस लाभ प्रतिशत, लाभ प्रतिशत बटे कितना था सौ। अब फिर से सबका मान रख दीजिए, विक्रय मूल्य कितना है छियानवे रुपये, तो छियानवे लिख दीजिए इधर, बराबर क्रय मूल्य कितना है हमने यक्स माना हुआ है तो यक्स लिख देंगे, गुणे सौ प्लस लाभ परसेंट है, लाभ परसेंट हमें कितना ये हमने माना यक्स माना हुआ है, यक्स पूरे बटा कितना सौ। इतनी बात क्लियर। फिर से वही चीज करेंगे, अंदर यक्स का गुणा कर दीजिए, छियानवे बराबर यक्स का गुणा सौ में करेंगे कितना आ जाएगा सौ यक्स प्लस यक्स का गुणा यक्स में करेंगे क्या आ जाएगा ये यक्स स्क्वायर, पूरे बटा कितना है सौ। इतनी बात समझ में आई। सौ को गुणा इस तरफ कर दें क्योंकि ये भाग में है, दूसरी तरफ जाएगा तो गुणा में हो जाएगा, तो गुणा कर दीजिए, ये आ जाएगा छियानवे सौ ना नौ हज़ार छः सौ बराबर सौ यक्स प्लस यक्स स्क्वायर। इतना समझ में आया। अब छियानवे सौ जो ये लिखा हुआ नौ हज़ार छः सौ, इसे हम इस तरफ ला लेंगे, इस तरफ प्लस है, इस तरफ जाएगा तो माइनस में आ जाएगा। फिर से वैसे लिख दिए एक्स स्क्वायर प्लस सौ यक्स ये इतने को माइनस में उस तरफ जाएगा माइनस हो जाएगा, माइनस नौ हज़ार छः सौ बराबर कितना बचा जीरो के। फिर ये गुणनखंड होगा, गुणनखंड करने पर मतलब गुणा करने पर नौ हज़ार छः सौ आना चाहिए और उन्हीं दो संख्या को घटाएंगे तो सौ आना चाहिए। तो ये भी संख्या होगी कौन कौन सी, एक्स स्क्वायर प्लस सौ की जगह ये दो संख्या होगी एक सौ साठ माइनस साठ, क्योंकि सोलह को गुणा छः में करते हैं तो छियानवे आता है, एक सौ साठ का गुणा साठ में करेंगे तो छियानवे सौ आ जाएगा, एक सौ साठ में साठ घटा देंगे तो केवल सौ बचेगा। इतनी बात क्लियर आपको? तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। यहाँ यक्स गुणा में था माइनस छियानवे सौ बराबर कितना हो गया जीरो के। अब क्या करेंगे, अब यक्स का अंदर हम गुणा कर देते हैं, गुणा कर दीजिए तो एक सौ साठ यक्स आ जाएगा, फिर माइनस लगा तो माइनस लगा दीजिए, यक्स का गुणा साठ में करें कितना आ जाएगा ये साठ यक्स, फिर माइनस नौ हज़ार छः सौ बराबर कितना बचा जीरो के। इतनी बात समझ में आई। अब क्या करें, हम इन दोनों को साथ ले लेते हैं, इन दोनों को साथ ले लेते हैं और कॉमन कर लेते हैं। इसमें देखिए केवल यक्स अकेले दोनों में मिल रहा है तो हम यहाँ पर यक्स कॉमन कर लेंगे। यहाँ एक्स स्क्वायर था, एक एक्स बाहर आए कितना बचा केवल एक एक्स स्क्वायर। बात समझ में आ रही है ना आपको? प्लस है प्लस लगा देंगे। यहाँ एक्स था, एक्स बाहर हमने कॉमन कर लिया, कितना बचा इधर एक सौ साठ। इतना समझ आया। फिर माइनस है तो माइनस लगा देंगे ना। माइनस जब कॉमन करते हैं तो दूसरा ब्रैकेट में सबका चिन्ह बदल जाता है, जो प्लस होगा वो माइनस, जो माइनस होगा प्लस। इसमें साठ कॉमन मिलेगा हमें, साठ कॉमन करेंगे, साठ बाहर चला, इधर बचेगा यक्स, क्योंकि हमने माइनस कॉमन लिया, ये माइनस था तो ये हो जाएगा प्लस। अब देखिए साठ से भाग करेंगे इसमें तो ये आ जाएगा एक सौ साठ बराबर कितना बचेगा ये जीरो के। I hope आपको बिल्कुल अच्छा समझ आ रहा होगा। देखिए अब दोनों ब्रैकेट सेम है तो सेम ऐसे लिख लीजिए, एक्स प्लस एक सौ साठ, फिर जो जो हमने कॉमन कर लिए थे उसे दूसरी ब्रैकेट में लिख लेंगे। पहले हमने कॉमन किया था एक्स, दोबारा माइनस साठ तो माइनस साठ लिख देंगे, बराबर कितना आ गया जीरो के। फिर से हमें एक्स का मान निकालना है तो एक्स प्लस एक सौ साठ जो लिखा हुआ है इसे हम बराबर जीरो के कर देंगे, और दूसरा जो हमें मिला एक्स माइनस साठ इसे भी हम बराबर जीरो कर देंगे। इसमें जब हम एक्स का मान निकालेंगे प्लस एक सौ साठ है, दूसरी तरफ जाएगा तो माइनस एक सौ साठ हो जाएगा। फिर इसमें भी एक्स का जब हम मान निकालेंगे माइनस साठ है, दूसरी तरफ जाएगा तो प्लस साठ हो जाएगा। ये समझ आया आपको? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अब देखिए एक्स का मान हमें जो प्लस वाला होता है वही लिया जाता है। फिर से हम वही बात लिखें क्या, क्योंकि एक्स का मान एक्स का मान ऋणात्मक संभव नहीं है, ऋणात्मक संभव नहीं है।
इसलिए इसलिए हमारे यक्स का मान कौन सा लिया जाएगा, साठ। अब हमने यक्स को क्या माना था, क्रय मूल्य, और वस्तु का क्रय मूल्य पूछा गया था, तो हम यहाँ लिखेंगे अतः वस्तु का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, ये क्रय मूल्य बराबर हो जाएगा साठ रुपए। इतना समझ आया ना आपको? इस सवाल में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए आपको। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम है आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम और अच्छे से समझाकर और दूसरी वीडियो बनाएंगे। दोस्तों चलिए अब चौदह सवाल हमारी हो गए, पंद्रहवें सवाल को हल हल करते हैं। अब वो भी बिल्कुल इजी है, बस ध्यान से आप वीडियो को बिना स्किप किए देखते जाइएगा। दोस्तों पंद्रहवें सवाल को हल करते हैं। पंद्रहवें सवाल हमारी है, एक संख्या तथा उसके वर्गमूल का योगफल 132 है, तो वह संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए इसमें एक चीज दिया गया है, संख्या तथा उसके वर्गमूल का योगफल कितना है, 132। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, संख्या जो हमारी दी है उसे हम लिख लेंगे, माना संख्या बराबर हमारी कितनी है, यक्स है। संख्या को हम यक्स मान लेंगे। अब देखिए प्रश्नानुसार हमें जैसे कहा गया हम वैसे हल करेंगे। तो यहाँ आप लिखिए प्रश्न अनुसार, तो इसमें कहा गया संख्या तथा उसके वर्गमूल का योगफल। संख्या हमारी क्या है, हमने यक्स माना, और यक्स का वर्गमूल करेंगे तो क्या आएगा, अंडर रूट यक्स। समझ आया ना, वर्गमूल मतलब अंडर रूट का योगफल, योगफल मतलब होता है प्लस कितना दिया गया ये एक सौ बत्तीस। ये समझ में आया ना, इतनी बात क्लियर। संख्या तथा उसके वर्गमूल का योगफल एक सौ बत्तीस है। अब क्या करना हमें, हमें अंडर रूट एक्स को इसी तरफ रखेंगे, एक्स को दूसरी तरफ कर देंगे। तो क्या लिखा जाएगा, अंडर रूट एक्स बराबर क्या लिखा जाएगा, एक सौ बत्तीस, ये एक्स प्लस में दूसरी तरफ जाएगा तो माइनस एक्स होगा। अब इतने बात समझ आया। अब दोनों पक्षों का आप वर्ग कर दीजिए। तो यहाँ लिखिए दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, तो दोनों पक्षों का वर्ग कर दीजिए आप। तो अंडर रूट एक्स का स्क्वायर कर देंगे यहाँ पर बराबर, इसमें देखिए एक एक का स्क्वायर नहीं पूरे कवर करेंगे, मतलब एक सौ बत्तीस माइनस एक्स इतने पूरे का स्क्वायर। तो अंडर रूट एक्स का स्क्वायर करेंगे, आपको पता ही है जिसमें अंडर रूट रहता है उसका अगर हम स्क्वायर करते हैं केवल अंडर रूट हट जाता है, जो संख्या रहेगी वही लिखी उठाता है इधर। जैसे अंडर रूट एक्स का था तो हम केवल एक्स का ही लिखेंगे, एक्स अकेले, क्योंकि अंडर रूट हट जाएगा स्क्वायर करेंगे जब। तो इसमें देखिए ए माइनस बी का होल स्क्वायर ये वाला फॉर्मूला लगेगा। ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ए स्क्वायर मतलब एक सौ बत्तीस का square plus B square, B मतलब एक्स का स्क्वायर माइनस टू ए बी मतलब माइनस दो गुणे ए का मतलब एक सौ बत्तीस गुणे बी, बी का मतलब यक्स। अब इसे हल कर लीजिए, यक्स ऐसे रहेगा बराबर एक सौ बत्तीस का स्क्वायर करें कितना आ जाएगा ये सत्रह हज़ार चार सौ चौबीस इतना आएगा। आप मल्टीप्लाई कर लीजिएगा। अब देखिए प्लस यक्स का स्क्वायर करेंगे तो यक्स स्क्वायर ही आ जाएगा। इतने का हम गुणा कर देंगे तो दो का गुणा एक सौ बत्तीस में करेंगे कितना आ जाएगा ये दो सौ चौंसठ, तो लिखेंगे माइनस दो सौ चौंसठ, यक्स भी गुणा में था तो यक्स लिख देंगे। अब क्या करना है, अब देखिए यक्स जो प्लस में है इसे दूसरी तरफ कर लेंगे तो माइनस में हो जाएगा। तो करिए, हम पहले एक्स स्क्वायर वाले को लिख दे रहे हैं, देखिएगा ध्यान से, एक्स स्क्वायर फिर माइनस इसे लिख रहे हैं दो सौ चौंसठ यक्स, फिर इसे लिख रहे हैं प्लस सत्रह सौ सत्रह हज़ार चार सौ चौबीस, इतना यक्स प्लस में था दूसरी तरफ आए तो माइनस एक्स हो गया, बराबर कितना बचा, इस तरफ कुछ नहीं बचा बराबर के, तो कितना हो गया जीरो। इतना समझ आया ना आपको। अब देखिए यक्स वाला एक माइनस में है, दूसरा भी माइनस है, तो माइनस माइनस क्या हो जाता है प्लस हो जाता है, लेकिन चिन्ह माइनस का ही लगता है। तो करिए एक्स स्क्वायर माइनस दो सौ चौंसठ में एक जोड़ेंगे कितना आ जाएगा दो सौ पैंसठ एक्स प्लस क्या बचेगा सत्रह हज़ार चार सौ चौबीस बराबर कितने के हो गया जीरो के। अब इसे गुणनखंड कर लीजिए, गुणनखंड करना आप सभी को आता है। देखिए गुणा करने पर सात हज़ार चार सौ चौबीस आना चाहिए और उन दो संख्या अगर हम जोड़ेंगे तो दो सौ चौंसठ आएगा। इसे देखिए हल करने के लिए हमने गुणनखंड सिखाया था। आप एलसीएम करेंगे पहले सात हज़ार चार सौ चौबीस का, तो उसके में से दो संख्या सबका गुणा करके कोई दो संख्या बनाएंगे तो संख्या आएगी एक सौ चौवालीस और एक सौ इक्कीस। तो लिखिए एक्स स्क्वायर माइनस एक सौ चौवालीस और प्लस एक सौ इक्कीस और गुणा में एक्स था तो एक्स लिख देंगे। फिर है प्लस सत्रह हज़ार चार सौ चौबीस बराबर कितना के है ये जीरो के बराबर है। अब आप एक्स का अंदर गुणा कर दीजिए, तो लिखिए एक्स स्क्वायर माइनस एक्स का गुणा एक सौ चौवालीस में करेंगे एक सौ चौवालीस एक्स, फिर ये प्लस माइनस उस तरफ जाएगा तो माइनस एक्स का गुणा एक सौ इक्कीस में करेंगे एक सौ इक्कीस एक्स प्लस कितना बचेगा ये सत्रह हज़ार चार सौ चौबीस बराबर कितने के हो गई ये जीरो के। इतनी बात समझ में आई। अब देखिए अब इन दोनों को साथ में लेके इन दोनों को साथ में लेके हम कॉमन कर लेंगे। तो हम यहाँ आगे कर रहे हैं, देखिएगा, देखिए यहाँ एक्स स्क्वायर है, इसमें भी एक्स संख्या कोई नहीं इसमें, तो केवल एक्स अकेले पहले में कॉमन आएगा। तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर था, एक एक्स बाहर आया तो कितना बचा केवल एक एक्स बचा, फिर माइनस एक सौ चौवालीस एक्स था, एक्स बाहर आ गए कॉमन कर लिया तो कितना बचा एक सौ चौवालीस बचा। फिर देखिए माइनस लगा हुआ है तो आप माइनस लगाइए, देखिए इसमें संख्या 121 है और यहाँ पर इतना है तो 144 बचेगा अगर हम 121 कॉमन करेंगे तो। तो देखिए माइनस कॉमन करेंगे तो अंदर वाला का भी चिन्ह बदल जाता है, ये वाला प्लस है तो ये भी माइनस हो जाएगा, तो 121 अंदर बचेगा, केवल यहाँ पर एक्स बचेगा और यहाँ हो गया माइनस, क्योंकि हमने माइनस काउंट किया तो माइनस यहाँ बचेगा। इतने में अगर हम 121 से भाग देंगे तो बचेगा 144 ना। इतना समझ आया, बराबर कितने बचा, जीरो के। अब क्या करिए, देखिए दोनों ब्रैकेट सेम आ रहा है, इसे एक बार लिख लीजिए और फिर दूसरा वाला भी ऐसे लिख लीजिए। यहाँ बचा एक्स फिर माइनस एक सौ इक्कीस बराबर कितने के हो जाएगी ये, जीरो के। तो हम एक्स का इसमें मान निकालेंगे। अब देखिए तो क्या लिखा जाएगा, अगर हम एक्स माइनस चौवालीस बराबर जीरो करेंगे तो माइनस उस तरफ जाएगा तो प्लस हो जाएगा, इसमें से आएगा एक सौ चौवालीस, इसमें एक्स का हम मान निकालेंगे तो ये माइनस एक सौ इक्कीस है, बराबर दूसरी तरफ जाएगा तो प्लस एक सौ इक्कीस है। समझ आया ना हमने कैसे किया ये, बराबर एक्स माइनस एक सौ चौवालीस इससे बराबर जीरो कर देंगे, एक्स माइनस एक सौ इक्कीस है इसे बराबर जीरो कर देंगे। तो हम एक्स का मान जब निकालेंगे माइनस एक सौ चौवालीस दूसरी तरफ जाएगा प्लस हो जाएगा, ये भी दूसरी तरफ जाएगा तो प्लस हो जाएगा। तो एक्स का हमारा दो मान आया, मतलब संख्या हमारी या तो एक सौ चौवालीस होगी या एक सौ इक्कीस होगी ना। हमें संख्या मिली या तो एक सौ चौवालीस होगी या एक सौ इक्कीस होगी, इसमें दोनों मिलेगी संख्या हमारी ना। समझ आया होगा दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। इसके आगे के क्वेश्चन को अब हम अगले वीडियो में हल करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चलिए मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में।